नमस्कार। सारे बीसीएन के दर्शकों को कार्तिक पूर्णिमा के हार्दिक शुभकामनाएँ और आप सभी बीसीएन के दर्शकों को हमारे बीसीएन के ओर से आपके इस भविष्य दर्पण कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि 8 तारीख नवंबर के मंगलवार को अपना कार्तिक पूर्णिमा भी है और इसमें खास एक ज्योतिष एक अपना घटना है, हो रहा है कि देखो पिछला अपना सूर्य ग्रहण हुआ था दिवाली के दिन पे, अभी एक कार्तिक पूर्णिमा के दिन पे अपना चंद्र ग्रहण हो रहा है। कहा जाता है कि शास्त्रों में कि एक ही महीने में अगर दो ग्रहण आते हैं, यानी चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण अगर एक ही महीने में आता है तो सारे संसार के लिए, हमारे धरती के लिए अच्छा नहीं होता। क्योंकि जब महाभारत हुआ था, महाभारत युद्ध हुआ था कुरुक्षेत्र में, तभी अपना एक ही महीने में दो ग्रहण आए थे। तो इसी इसी प्रकार से ये महीने, ये साल ये साल भी नवंबर और अपना अक्टूबर के में जैसा दिवाली में एक अमावस्या के दिन एक सूर्य ग्रहण आया, जिसका हमने फल बताया था ज्योतिष का अपना ज्योतिष दर्शन कार्यक्रम में अपने बीसीएन के। और अभी मंगलवार को आठ तारीख को, नवंबर के आठ तारीख को जो अपना पूर्णिमा है, कार्तिक पूर्णिमा है एवं गुरु नानक देव जयंती है, उस दिन पे अपना चंद्र ग्रहण का प्राकट्य हो रहा है, चंद्र ग्रहण हो रहा है। तो ये चंद्र ग्रहण अपना चार बजकर उनतालीस मिनट यानी फोर थर्टी नाइन पीएम से लेकर अपना छह बजकर नौ मिनट तक का शाम तक का चलेगा। चार बजकर उनतालीस मिनट से छह बजकर शाम के नौ बजे, नौ नौ मिनट तक का चलेगा। लेकिन इसका वेद जो है आपको सवेरे ग्यारह बजे से चालू हो जाएगा। कई लोग विद्वान इसको बारह घंटे पहले भी मानते हैं, यानी सवेरे चार बजे से मानते हैं इसको। तो बात ऐसा है, देखिए चंद्र ग्रहण सबको मालूम है, ग्रहण यानी अपना एक खग्रास ग्रहण है, ग्रहण यानी ग्रसित करना, इसको पीड़ना। जैसा राहु केतु क्या करते हैं, जब सूर्य ग्रहण रहता है या चंद्र ग्रहण रहता है, जब राहु ग्रसित करता है, उसी प्रकार से चंद्र ग्रहण में अपना बारह राशि के लिए क्या फल रहेगा और ये ग्रहण कितने समय तक का, कहां कहां पे है, जान लेते हैं। जैसे हमने पहले बोला अभी कि ये चंद्र ग्रहण चार बजकर उनतालीस मिनट के, शाम के चार बजकर उनतालीस मिनट से लेकर शाम के छह बजकर नौ मिनट तक का इसका है। तो इसका जो वेद है दस बारह घंटे पहले लग जाता है और घंटे पहले लग जाता है। और इसमें नियम क्या है, जो अपने बूढ़े हैं, जो बच्चे हैं और जो बीमार हैं, उनके लिए ऐसा नियम है कि वे लोग इस ग्रहण में अपना जो ग्रहण का पालन नियम नियम होता है, जैसा कि ग्रहण के समय चार बजकर उनतालीस मिनट से शाम के छह बजकर नौ मिनट तक का कुछ खाना पीना नहीं चाहिए। सब जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनको सब्ज़ी वगैरह काटना नहीं चाहिए, आटा गूंदना नहीं चाहिए और स्वेटर वगैरह पिरोने का काम या सीने का काम, कोई भी चीज़ काटना, सिलना, चुबाने का काम प्रेग्नेंट लेडीज़ को बिल्कुल भी नहीं करना है इस ग्रहण के दौरान। और जो बूढ़े बच्चे और रोगी हैं उनके लिए नियम लागू नहीं होता, वे लोग खान पान कर सकते हैं अति आवश्यक रहा तो। पानी पिया जा सकता है, बाकी चाय, कॉफ़ी और खाना पीना त्याज्य है, नहीं करना, नहीं खाना पीना चाहिए ग्रहण के दौरान। और देखिए, ये जो ग्रहण है, ये चंद्र ग्रहण है, तो चंद्र ग्रहण के दौरान नंगे आँखों से सीधा चंद्र देवता को कई लोग विद्वान मानते हैं, देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं। अगर नहीं देखा जाए तो ये श्रेयस्कर होता है, अच्छा होता है। ये ग्रहण के दौरान देखो क्या करना है हमने। ग्रहण के दौरान हमने बैठकर ग्रहण के पहले स्नान कर ले, शुद्ध होकर। ग्रहण के दौरान एक बात ध्यान रखना है कि हमको घंटी नहीं बजाना है, आरती नहीं करना है, भगवान का स्पर्श नहीं करना चाहिए और अभिषेक वगैरह नहीं करना चाहिए भगवान का। ग्रहण के दौरान क्या कर सकते हैं? ग्रहण के दौरान आप जाप कर सकते हैं, परमात्मा ध्यान कर सकते हैं, भजन कीर्तन कर सकते हैं, होम हवन कर सकते हैं और श्राद्ध कर्म भी किया जा सकता है। लेकिन ग्रहण के दौरान भगवान के मूर्ति को स्पर्श करना अथवा अभिषेक करना वगैरह ये नियम के अनुसार नहीं करना चाहिए। और दूसरा कैसा है, ग्रहण के वेद समय में, यानी समझो ग्रहण के दिन आठ तारीख को ग्रहण है अपना कार्तिक पूर्णिमा के दिन, उस दिन क्या करना चाहिए? जो आम जनता है वो लोग वेद के वेद के समय यानी सवेरे चार बजे से लेके शाम के चार बजे तक का भी उन्होंने यानी पूरे दिन उस दिन नॉनवेज नहीं खाना चाहिए और अंडा मांस मच्छी नहीं खाना चाहिए, नाखून नहीं काटना चाहिए, बाल नहीं काटना चाहिए, सर पे तेल लगाकर घूमना फिरना नहीं चाहिए। तो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखिए। और जो बच्चे हैं ग्रहण के समय में थोड़ा सा ट्रैफिक में जोर से गाड़ी चलाना, बहुत इस रिस्क लेके बच्चे लोगों ने खेलना, ऊपर से कूदना, ये सब नहीं करना, उससे मार चोट लग सकता है। देखिए, इस ग्रहण के समय पे हमने और क्या कर सकते हैं? ग्रहण के समय पे नहाकर जाप करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, पहले से सिद्ध किए हुए मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं या नए मंत्रों को आप सिद्ध कर सकते हैं। ये ग्रहण जो हो रहा है मेष राशि में हो रहा है, तो मंगल भगवान का मंत्र पाठ करो, हनुमान जी का मंत्र पाठ करो, भोलेनाथ का मिलेगा। तो दूसरा दोस्तों चलो चलते हैं अभी दूसरे राशि को हम जान रहे थे। दूसरा राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए क्योंकि ये बारहवें घर में ग्रहण का, बारहवें राशि में ग्रहण हो रहा है, तो बारहवें घर में अगर ग्रहण का प्रकट होता है तो वृषभ राशि वालों को अनाप शनाप आए होंगे। अड़ोस पड़ोस के लोगों से थोड़े से मनमुटाव होने का योग बनता है। भाई बहनों के ओर से थोड़ा सा प्रॉब्लम, यानी भाई बहनों को प्रॉब्लम हो सकता है। और वृषभ राशि वालों को एक अजब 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 प्रकार सा उनको कोई चीज भी डर सताएगा या फिर ऐसा उनका कोई बहुत ही कीमती चीज गुम जाने का या चोरी होने का योग बनता है। तो कृपया वृषभ राशि वाले इन चीजों पे ध्यान दें। और वृषभ राशि वाले जो नेता लोग हैं उनके लिए नेतृत्व के लिए थोड़ा सा ये थोड़ा सा सवा महीना थोड़ा भारी रहेगा, उनको बहुत हार्ड डिसीजंस लेने पड़ेंगे या परेशानी का थोड़ा उनको समय मिलेगा। करना क्या चाहिए वृषभ राशि वालों ने? वृषभ राशि वालों ने दुर्गा माँ का उपासना करना चाहिए, भगवान भोलेनाथ का उपासना करना चाहिए और महालक्ष्मी का अगर पूजा उपासना करते हैं इस समय पे, ग्रहण के समय पे जाप करते हैं बैठ के, तो उनके लिए अच्छा रहेगा। अगला चलते हैं अपना मिथुन राशि के ऊपर। देखिए, मिथुन राशि वालों को ये ग्रहण का फल अच्छा मिलेगा। उनके जो काम नहीं बन रहे वो काम बनेंगे, बिगड़े हुए काम संवारेंगे, दोस्तों से मदद मिल सकता है, लेकिन थोड़ा सा पैसे गलत जगह पे इन्वेस्टमेंट होने का योग बनता है, उसको थोड़ा ध्यान दे। और मिथुन राशि वालों को जो उन्होंने टारगेट बना के रखा है, जो उन्होंने काम अभी तक का जो रुके रुके से चल रहे हैं, वो काम अभी पूरे होने के योग बनते हैं। ये सवा महीने में उनको अच्छा कोई लाभ होने का योग बनता है, जो शेयर मार्केट में है, जो लैंड डीलिंग में है और जो लोग ट्रेडिंग का काम करते हैं, जो कमोडिटीज का ट्रेडिंग करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है ये। मिथुन राशि वालों के लिए हो सके जितना ज्यादा उनको भगवान कृष्ण का, भगवान राम का या फिर भगवान हनुमान जी का बैठ के अगर जाप करते हैं ग्रहण समय में तो उनको फल अच्छा मिलता है। अगला है अपना कर्क राशि। देखिए, कर्क राशि वालों को ये ग्रहण जो हो, हो रहा है दशम स्थान में हो रहा है, लेकिन क्योंकि कर्क राशि का अधिपति चंद्र है, चंद्र ही अपना ग्रसित हो रहा है ग्रहण से, तो उनके तबियत पे असर पड़ेगा, उनके माता के स्वास्थ्य पे परिणाम हो सकता है, उनके काम काज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन उनके आ, उनका जो हिम्मत है या उनका जो आ, मन मनोबल है, उसके वजह से वो जो बिगड़े काम है उसको संवार लेंगे और उनको आगे चल के अगर हार्डवर्क करते हैं ग्रहण में या फिर जाप करते हैं ग्रहण में बैठ के, उसके बाद हार्डवर्क करते हैं कर्क राशि वालों को यथेच उनको लाभ होगा और उनको ये ग्रहण का फल मिश्रित मिलेगा। थोड़ा सा मान लो कि फोर्टी थर्टी फाइव परसेंट हानि है, सिक्सटी फाइव परसेंट उनको फायदा होगा कर्क राशि वालों को। अगला का मंत्र पाठ करो, कुछ नहीं आता तो आप बरकेट दुर्गा चालीसा पढ़ सकते हो, हनुमान चालीसा पढ़ सकते हो, सबसे श्रेष्ठ रहेगा ये ग्रहण। और इस ग्रहण के दौरान कैसा है, कोई भी गर्भिणी स्त्रियाँ जो रहती है प्रेग्नेंट, उन्होंने कुछ भी काटना या सिलना या सिलाई नहीं करना चाहिए, अपने हाथ पैर सीधे करके बैठना चाहिए सोफे पे या फिर आराम से लेट जाना चाहिए पीठ के बल पे। और हो सके तो हनुमान चालीसा सुनना चाहिए और हनुमान चालीसा पढ़ना चाहिए ग्रहण के दौरान। और एक ग्रहण के दौरान बैठकर एक जगह पे बैठकर सारे परिवार वाले अगर भगवान को सिमरन करते, भगवान का नाम लेते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा।
और देखिए, इस ग्रहण का जो फल है बारह राशियों के लिए अलग अलग प्रकार का है। पहला देखिए, अपना मेष राशि में ही ये ग्रहण हो रहा है मंगलवार को चार बजकर उनतालीस मिनट से लेकर छह बजकर शाम के छह बजकर नौ मिनट तक का एक ग्रहण है। उसके बाद ये ग्रहण छूट जाता है और ये ग्रहण जो है अपने महाराष्ट्र में दिखाई दे रहा है। भारत के पश्चिम और उत्तर भाग में दिखाई देगा। आ, लेकिन इसका जो ग्रहण मोक्ष काल इस पर दिखाई नहीं देगा उतना अपने को, ये अपने भारत के उत्तरा उत्तर के भाग में, लेकिन अपने महाराष्ट्र में दिखाई देगा। तो हम सबको ये वेद भी पालन करना है, ग्रहण का जो सूतक होता है वो भी पालन करना है हम सबने। और ये जो ग्रहण लग रहा है मेष राशि में लग रहा है, ये मेष राशि वालों के देखिए हम जानेंगे अभी कि बारह राशि वालों के लिए ये ग्रहण का कैसे कैसे बारह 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 राशि वालों के लिए कैसे कैसे फल मिलता है अपने को। पहले जानते हैं अपना मेष राशि के बारे में। देखिए, मेष राशि वालों को अपने राशि में ग्रहण हो रहा है चंद्र ग्रहण, इसके चलते मेष राशि वालों को स्वास्थ्य संबंधी प्रॉब्लम आएगा और तबियत संबंधी उनको खराबी आ सकता है, परेशानी हो सकता है उनको तबियत संबंधी। और क्योंकि ये ग्रहण का मेष राशि में हो रहा है तो सप्तम में चंद्र का दृष्टि होता है, तो मेष राशि वाले लाइफ पार्टनर को पार्टनरशिप्स में हानि हो सकता है, पेट संबंधी समस्या बढ़ सकता है और मेष राशि वालों को एक अजीब प्रकार का डर सता सकता है कि ये कैसा होगा, क्या होगा। अब देखिए, ये हमने फल तो बता दिया, लेकिन ये कितने दिन रहेगा इसका परिणाम? इसका परिणाम ज्यादा से ज्यादा करके सवा महीने तक का इसका परिणाम रहता है और मोटा मोटी तौर पे ये ग्रहण का जो परिणाम रहता है वो छह महीना तक का रहता है। अगर इस इस समय पे मेष राशि वाले दुर्गा माँ का उपासना करते हैं, हनुमान जी को उपासना करते हैं, तो इससे उनको अच्छा फल मिलेगा, ग्रहण का उनको बैड इफेक्ट नहीं मिलेगा। तो दूसरा दोस्तों चलो चलते हैं अभी दूसरे राशि को हम जान रहे थे। दूसरा राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए क्योंकि ये बारहवें घर में ग्रहण का, बारहवें राशि में ग्रहण हो रहा है, तो बारहवें घर में अगर ग्रहण का प्रकट होता है तो वृषभ राशि वालों को अनाप शनाप आय, इनको अगर ग्रहण के समय में कुछ भी नहीं हो सकता है तो बैठे जगह पे, जहां पे बैठे, ऑफिस में किधर बैठे हैं, ग्रहण के समय बैठ के गायत्री मंत्र का अगर जाप करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। अगला है देखो अपना कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए अपना ये ग्रहण जो है बहुत अच्छा परिणाम नहीं देगा, उनके लिए थोड़ा सा मिला जुला फल रहेगा। हालांकि जो कन्या राशि वाले लोग जो पुराने बीमारी से ग्रसित हैं, जो लोग ऑलरेडी बीमारी से चल रहे हैं, उनका बीमारी बढ़ सकता है, पेट संबंधी शिकायत हो सकता है, आंखों में, गले में और पेट संबंधी प्रॉब्लम हो सकता है। पैसे पानी को लेके उनको परेशानी होगा, पैसे पानी को लेके थोड़ा टेंशन होगा, परिवार के अंदर थोड़ा सा कमियां, परिवार के अंदर थोड़ा टेंशन, मनमुटाव जैसा दिख रहा है। तो कन्या राशि वाले भी क्या करना है, इस ग्रहण के समय में उनको भगवान कृष्ण का जाप करना चाहिए, भगवान राम का नामस्मरण करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और दुर्गा मैया का जाप करना चाहिए। इतना अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। लेकिन कन्या राशि को एक विशेष बात बताना चाहूंगा यहाँ से सवा महीना कन्या राशि वाले गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाना चलना चलाना चाहिए और चलते फिरते समय, सीढ़ियां चढ़ते उतरते समय भी अपने कदमों पे बहुत ध्यान देना चाहिए, नहीं तो छोटा मोटा कोई भी अपघात होने का योग बनता है। देखिए, अगला है अपना तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए ग्रहण जो है सप्तम स्थान में हो रहा है, इसके चलते ग्रहण का फल फल तुला राशि वालों के लिए पार्टनरशिप्स में परेशानी, पत्नी को लेके परेशानी, पैसे पानी में परेशानी, पति पत्नी के अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग होने का योग बनता है और जो आसपास में जो लोग हैं उनसे भी उनको मनमुटाव होने का योग बनता है, क्योंकि वो जो बोलेंगे वो लोग समझ नहीं पाएंगे और कामकाज के अंदर भी उनको परेशानी दिख रहा है, जो वो अच्छे बात करके मीठा बोल के उसको सुलझा सकते हैं। और जो कर्क राशि वाले अगर दूर की यात्रा कर रहे हैं, बहुत समुद्र के ऊपर कुछ यात्रा कर रहे हैं, तो कृपया थोड़ा सा ये यात्रा थोड़ा सा डिले कर कर बाद में करेंगे तो अच्छा है, क्योंकि ये ग्रहण जो मेष राशि में हो रहा है ये सारे संसार के लिए ऐसा है कि थोड़ा सा पानी से दुर्घटना है, पानी समुद्र में दुर्घटना है, समुद्र के अंदर कोई दुर्घटना है, या फिर अपना पानी के वजह से कोई दुर्घटना होने का सारे राशियों को योग बनता है। उसमें तुला राशि के लिए यह प्रभाव ज्यादा है, क्योंकि केंद्र का स्वामी केंद्र में ग्रहण ग्रसित होने के चलते यह प्रभाव थोड़ा बढ़ जाता है। लेकिन अगला है अपना वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए देखिए ये ग्रहण का फल अच्छा रहेगा। उनके लिए जो काम नहीं बन रहे वो काम बनेंगे। जो उनसे अगर समझो किसी से एक वृश्चिक राशि वाले के बहुत अच्छा मौका है, <clears throat> समझो किसी से उनको अगर मनमुटाव हो गए हैं, रिश्ते खराब हो गए हैं, तो वृश्चिक राशि वालों के लिए ये ग्रहण अगर जाप करते हैं ग्रहण समय में तो उनको फल अच्छा मिलता है। अगला है अपना कर्क राशि। देखिए, कर्क राशि वालों को ये ग्रहण जो हो, हो रहा है दशम स्थान में हो रहा है, लेकिन क्योंकि कर्क राशि का अधिपति चंद्र है, चंद्र ही अपना ग्रसित हो रहा है ग्रहण से, तो उनके तबियत पे असर पड़ेगा, उनके माता के स्वास्थ्य पे परिणाम हो सकता है, उनके काम काज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन उनके आ, उनका जो हिम्मत है या उनका जो आ, मन मनोबल है उसके वजह से वो जो बिगड़े काम है उसको संवार लेंगे और उनको आगे चल के अगर हार्डवर्क करते हैं ग्रहण में या फिर जाप करते हैं ग्रहण में बैठ के उसके बाद हार्डवर्क करते हैं कर्क राशि वालों को यथेच उनको लाभ होगा और उनको ये ग्रहण का फल मिश्रित मिलेगा। थोड़ा सा मान लो कि फोर्टी थर्टी फाइव परसेंट हानि है, सिक्सटी फाइव परसेंट उनको फायदा होगा कर्क राशि वालों को। अगला है अपना सिंह राशि। देखिए, सिंह राशि वालों के नवम स्थान में अगर ये ग्रहण हो रहा है तो इससे इसके चलते उनको और उनके बॉसेस के अंदर थोड़ा सा मनमुटाव होना, टकराव होना आसपास के लोगों से, थोड़ा सा उनके पिता के स्वास्थ्य को हानि होना और, और उनको अनाप शनाप खर्चे थोड़ा सा परिवार में या अपने कुटुंब में करने का योग बनता है। लेकिन सिंह राशि वालों के लिए कैसा जो नेतृत्व करते हैं, बड़े बड़े पदवी पे बैठे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
करना क्या चाहिए? थोड़ा सा बैठ के भगवान सूरज का पूजा पाठ कर ले, जाप कर ले, कुछ नहीं हो सकता तो आदित्य हृदय स्तोत्र का अगर पाठ करते हैं सिंह राशि वाले बैठ के ग्रहण में तो उनको बहुत फायदा होता है। और इन्होंने करना क्या चाहिए? इनको अगर ग्रहण के समय में कुछ भी नहीं हो सकता है तो बैठे जगह पे, जहाँ पे बैठे, ऑफ़िस में किधर बैठे हैं, ग्रहण के समय बैठ के गायत्री मंत्र का अगर जाप करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। अगला है देखो अपना कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए अपना ये ग्रहण जो है बहुत अच्छा परिणाम नहीं देगा, उनके लिए थोड़ा सा मिला जुला फल रहेगा। हालाँकि जो कन्या राशि वाले लोग जो पुराने बीमारी से ग्रसित हैं, जो लोग ऑलरेडी बीमारी से चल रहे हैं, उनका बीमारी बढ़ सकता है, पेट संबंधी शिकायत हो सकता है, आँखों में, गले में और पेट संबंधी प्रॉब्लम हो सकता है। पैसे पानी को लेके उनको परेशानी होगा, पैसे पानी को लेके थोड़ा टेंशन होगा, परिवार के अंदर थोड़ा सा कमियाँ, परिवार के अंदर थोड़ा टेंशन, मनमुटाव जैसा दिख रहा है। तो कन्या राशि वाले भी क्या करना है, इस ग्रहण के समय में उनको भगवान कृष्ण का जाप करना चाहिए, भगवान राम का नामस्मरण करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और दुर्गा मैया का जाप करना चाहिए। इतना अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। लेकिन कन्या राशि को एक विशेष बात बताना चाहूँगा, यहाँ से सवा महीना कन्या राशि वाले गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाना चलना चलाना चाहिए और चलते फिरते समय, सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते समय भी अपने कदमों पर भर जाता है। लेकिन अगला है अपना वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए देखिए ये ग्रहण का फल अच्छा रहेगा। उनके लिए जो काम नहीं बन रहे वो काम बनेंगे। जो उनसे अगर समझो किसी से एक वृश्चिक राशि वाले के बहुत अच्छा मौका है, <clears throat> समझो किसी से उनको अगर मनमुटा हो गए हैं, रिश्ते खराब हो गए हैं, तो वृश्चिक राशि वालों के लिए ये ग्रहण के ये सवा महीने इसके अंदर वो अपना दुश्मनी भुलाकर उस उस दुश्मनी के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा सकते हैं, योग बनता है। पुराने दुश्मनियाँ वो उसको खत्म करने का योग बनता है। और उनको जो लोग वृश्चिक राशि वाले पुराने बीमारी से ग्रसित है उनको भी सही इलाज मिलना या पुरानी बीमारी से निजात मिलने का योग बनता है। और वृश्चिक राशि वालों को अगर समझो बड़ा कोई लोन वगैरह सोच रहे हैं मिलने का करने का, उसमें भी उनको लोन मिलने में भी सफलता होगा। कुल मिला के वृश्चिक राशि वाले ये ग्रहण का फल अच्छा रहेगा। बशर्ते उन्होंने क्या करना चाहिए, गाड़ी बहुत तेज नहीं चलाना चाहिए, अपने माता का स्वास्थ्य रखना, स्वास्थ्य का ध्यान देने देना चाहिए और ग्रहण समय में बैठ के हनुमान जी का पाठ करें और भोलेनाथ का जाप करें और दुर्गा मैया का जाप करें तो वृश्चिक राशि के लिए बहुत अच्छा फल मिलेगा। अगला है अपना धनु राशि। देखिए धनु राशि वालों के लिए ये घर ग्रहण का फल जो मिश्रित रहेगा, बहुत अच्छा नहीं बोला जा सकता है। धनु राशि वाले जो है उनके बच्चों को परेशानी होगा, उनके पेट संबंधी विकार होगा और उनके जो फ्रेंड सर्कल है, फ्रेंड सर्कल के अंदर उनको कंफ्यूजन होने का या फ्रेंड सर्कल के अंदर नुकसान होने का, थोड़ा परेशानी होने का योग बनता है। और धनु राशि वालों के लिए खास करके मैं बताना चाहूँगा कि उन्होंने अगर शेयर मार्केट में कुछ कर रहे हैं तो थोड़ा सा होल्ड करके परिणाम देख के बाद में अगर शेयर में इन्वेस्ट करते हैं तो उनको फायदा नहीं तो नुकसान घाटा होने का योग बनता है। धनु राशि वाले क्या करना चाहिए? धनु राशि वालों ने मान लो कि ग्रहण के समय पे अगर घर पे नहीं रह सकते या फिर बाहर हैं, तो जो बाहर है धनु राशि वाले वो क्या कर सकते हैं, ग्रहण समय के बाद कोई भी गुरु के मंदिर में दर्शन करके आए, या फिर जो लोग घर पे हैं वो लोगों ने क्या करना चाहिए, गुरु का जाप करना चाहिए, अपने गुरु मंत्र का जाप करे, कोई भगवान का मंत्र, भगवान विष्णु का मंत्र का जाप करे, भगवान दत्तात्रेय के मंत्र का जाप करे, भगवान भोलेनाथ का जाप मंत्र का जाप करें, या कुछ भी नहीं आता तो बैठ के ओम श्री गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं, उनको अच्छा होगा। आ, लेकिन धनुराशि वाले थोड़ा सा अपने पेट संबंधी विकारों का ध्यान रख के चले तो अच्छा है। अगला है अपना मकर राशि। देखिए मकर राशि वालों के लिए जैसे ही साढ़े सती चल रहा अपना, अपनी अभी बीच का चरण वक्री है तो बाद में अंतिम चरण चालू होगा फरवरी के बाद, तो ये काज में परेशानी रहेगा, व्यापार वर्ग के लिए परेशानी रहेगा। और मकर राशि वाले जो माता हैं, जिनके मकर राशि जिनके माँ लोग हैं, माता लोग हैं, मकर राशि वालों के, उनके स्वास्थ्य में हानि होगा। तो मकर राशि वालों के माता हैं, उनके स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान दे मकर राशि वाले। घर गृहस्थी में परेशानी हो सकता है, गाड़ी से छोटा मोटा चोट लग सकता है। जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उन बच्चों के पढ़ाई के अंदर थोड़ा सा कमियाँ होना या ध्यान भटकने का योग बनता है ग्रहण के चलते। और मकर राशि वाले खास करके अपना जो प्रॉपर्टी संबंधित जो भी डीलिंग कर रहे हैं, तो हो सके तो हो सके तो ग्रहण से एक पंद्रह दिन के बाद अगर प्रॉपर्टी का डीलिंग करते हैं या उसका रजिस्ट्री वगैरह करते हैं तो अच्छा रहेगा। अगर अनिवार्य है तो कोई भी अच्छे ज्योतिषी से अच्छा दिन देखकर आप कर सकते हैं। मकर राशि वाले क्या करना चाहिए? मकर राशि वाले ग्रहण के समय पे बैठ के आसन पे उत्तर मुखी या पूर्व मुखी बैठ के उन्हीं आसन पे बैठ के जाप करना चाहिए। शनिदेव का शनि मंत्र का जाप करे, भगवान हनुमान जी का मंत्र का जाप करे, भगवान शंकर भगवान का जाप करे या काली माता के मंत्र का जाप करने से मकर राशि वालों को बहुत अच्छा फल मिलेगा। ये मकर राशि के जो मैंने नेगेटिव पॉइंट्स बताए या उनको जो हानि होना है बताया, वो हानि से वो बच सकते हैं अगर ये जाप वगैरह करते हैं। अभी देखिए हम जानते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को भी जैसे साढ़े सती चल रहा है, अभी फरवरी के बाद शनिदेव उनके राशि में आ जाएँगे। और कुंभ राशि वालों के लिए ये जो ग्रहण हो रहा है, ये अपना मेष राशि तो उनका ये ग्रहण का फल उनको अच्छा मिलेगा।
उनके बॉसेस के साथ जो रिश्ते खराब हो गए हैं वो अच्छे बनेंगे। कुंभ राशि वालों के बनते हुए काम बने, बिगड़े हुए काम बनेंगे। नेतृत्व का नया उनको बागडोर मिलेगा। और कुंभ राशि वाले जो भी काम करना चाह रहे हैं इतना दिन तक का, वो काम में उनको सफलता मिलेगा। और कुंभ राशि वाले जो बीमारी से ग्रसित है, छोटे मोटे बीमारी से ग्रसित है, उनको ये बीमारी से राहत मिलने का योग बनता है। और जो बड़े बीमारी से ग्रसित है, जो बड़े बड़े बीमारी से चल रहे कुंभ राशि वाले, उनको भी ये छह महीने के अंदर उनको सही प्रकार का एक व्यवस्थित उनको यो ये ट्रीटमेंट मिलना या वैद्यकीय सलाह मिलने का योग बनता है। कुंभ राशि वाले के दोस्तों एक जो ग्रहण का फल है अच्छा रहेगा। तो कुंभ राशि वाले ये क्या कर सकते हैं? कुंभ राशि वाले भगवान शनिदेव का जाप करें, भगवान भोलेनाथ का जाप करें, हनुमान जी का जाप करें या फिर माता लक्ष्मी का जाप करें तो कुंभ राशि वालों के लिए अच्छा फल रहेगा। तो दोस्तों देखिए, अगला है लास्ट आखिरी है अपना मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए ये ग्रहण का जो परिणाम है उतना श्रेष्ठ नहीं रहेगा, मध्यम रहेगा बहुत, यानी अपना समझो 60 परसेंट उनको बुरा रहेगा, 40 परसेंट थोड़ा अच्छा रहेगा। लेकिन मीन राशि वालों के लिए पेट संबंधी विकार मिल सकता है, पैसे पाने के संबंधित धोखा हो सकता है, सोच समझ के करें, और नुकसान हो सकता है, और या फिर माता लक्ष्मी का जाप करें तो कुंभ राशि वालों के लिए अच्छा फल रहेगा। तो दोस्तों देखिए, अगला है लास्ट आखिरी है अपना मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए ये ग्रहण का जो परिणाम है उतना श्रेष्ठ नहीं रहेगा, मध्यम रहेगा बहुत, यानी अपना समझो 60 परसेंट उनको बुरा रहेगा, 40 परसेंट थोड़ा अच्छा रहेगा। लेकिन मीन राशि वालों के लिए पेट संबंधी विकार मिल सकता है, पैसे पाने के संबंधित धोखा हो सकता है, सोच समझ के करें, और नुकसान हो सकता है, और थोड़ा सा फैमिली के अंदर मनमुटा होना, तालमेल नहीं रहना, या फिर थोड़ा सा कंफ्यूजन होने का योग बनता फैमिली के अंदर। और मीन राशि वाले स्पेशली, और मीन राशि वाले और कन्या राशि वाले, देखो एक ही बात बोलना चाहूंगा, ये दो राशि वाले भी बहुत ओवर रिस्क लेके, रिस्क लेके काम नहीं करना है। जैसा रिस्क लेके गाड़ी चलाना, जिस रिस्क, बहुत रिस्क लेके कोई इन्वेस्टमेंट कर लेना, भाई कुछ नहीं होता कर लेंगे, बहुत रिस्क लेके कोई शारीरिक काम करना, उससे उनको हानि हो सकता है। पेट संबंधी विकार इन दोनों राशि के भी हो सकता है। इसमें मीन राशि वालों का हम जो बात कर रहे हैं, मीन राशि वालों के लिए भी पेट संबंधी विकार हो सकता है, फैमिली के अंदर थोड़ा परेशानी होने का योग बनता। मीन राशि वालों के संतानों के लिए, जिनका मीन राशि वाले बच्चे हैं, जिनको मीन राशि वाले जो इन, जिनके बच्चे हैं, उन बच्चों को नुकसान होने का योग बनता है, थोड़ा ध्यान रख के चलना है। तो भाइयों बहनों, ये था अपने बारह राशि वालों के लिए अपना ग्रहण जो हो रहा है आठ तारीख को मंगलवार को शाम को चार बजकर उनतालीस मिनट से लेके छह बजकर नौ मिनट तक का जो ग्रहण हो रहा है, चंद्र ग्रहण, ये ग्रहण का अपने बारह राशियों के लिए फल था।
और देखिए, एक सामान्य के तौर पे बताता हूं, जैसे अपना ग्रहण ग्रहण समाप्त होता है, ग्रहण समाप्त होने के बाद फिर से नहाना चाहिए। नहाकर फिर से भगवान का पूजा अभिषेक अर्चना करके, दिया बत्ती करके, पूजा अर्चना करके आरती करना चाहिए, क्योंकि भगवान को भी सूतक रहता है। ग्रहण समाप्ति के बाद बैठ के भगवान का पूजा पूजा यानी कैसा दिया बत्ती करके भगवान को निलाकर अभिषेक करके फिर बाद में उनको कपूर का आरती करके ही बाद में अन्न का ग्रहण करना चाहिए, पानी ग्रहण करना चाहिए। तो ये जो ग्रहण के समय पे रोगियों को, महिलाओं को, जो बूढ़े हैं उनके लिए थोड़ा सा ये खाने पीने का उतना कंडीशन नहीं रहता। बाकी जो लोग हैं उन्होंने ग्रहण के समय पे कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए। और फिर से मैं बोल, बोलना चाहूंगा, जो गर्भिणी महिला हैं, जो प्रेग्नेंट माता बहनें हैं, उनके लिए कुछ भी चीज काटना, सिलना, पिरोना या आटा गूंदना, ये सारे चीजें बिल्कुल भी वर्जित है, नहीं करना चाहिए। जो भी प्रेग्नेंट और प्रेग्नेंट लेडीज है, जो भी अपने आ, माता बहन प्रेग्नेंट है, उनके लिए आराम से बिस्तर पे सोना चाहिए। सोफा पे बैठ के आने वालों के लिए पेट संबंधी विकार मिल सकता है, पैसे पाने के संबंधित धोखा हो सकता है, सोच समझ के करें, और नुकसान हो सकता है, और थोड़ा सा फैमिली के अंदर मनमुटा होना, तालमेल नहीं रहना, या फिर थोड़ा सा कंफ्यूजन होने का योग बनता फैमिली के अंदर। और मीन राशि वाले स्पेशली, और मीन राशि वाले और कन्या राशि वाले, देखो एक ही बात बोलना चाहूंगा, ये दो राशि वाले भी बहुत ओवर रिस्क लेके रिस्क लेके काम नहीं करना है। जैसा रिस्क लेके गाड़ी चलाना, जिस रिस्क बहुत रिस्क लेके कोई इन्वेस्टमेंट कर लेना, भाई कुछ नहीं होता कर लेंगे, बहुत रिस्क लेके कोई शारीरिक काम करना, उससे उनको हानि हो सकता है। पेट संबंधी विकार इन दोनों राशि के भी हो सकता है। इसमें मीन राशि वालों का हम जो बात कर रहे हैं, मीन राशि वालों के लिए भी पेट संबंधी विकार हो सकता है, फैमिली के अंदर थोड़ा परेशानी होने का योग बनता। मीन राशि वालों के संतानों के लिए, जिनका मीन राशि वाले बच्चे हैं, जिनको मीन राशि वाले जो इन जिनके बच्चे हैं, उन बच्चों को नुकसान होने का योग बनता है, थोड़ा ध्यान रख के चलना है। तो भाइयों बहनों, ये था अपने बारह राशि वालों के लिए अपना ग्रहण जो हो रहा है आठ तारीख को मंगलवार को शाम को चार बजकर उनतालीस मिनट से लेके छह बजकर नौ मिनट तक का जो ग्रहण हो रहा है, चंद्र ग्रहण, ये ग्रहण का अपने बारह राशियों के लिए फल था। और देखिए, एक सामान्य के तौर पे बताता हूं, जैसे अपना ग्रहण ग्रहण समाप्त होता है, ग्रहण समाप्त होने के बाद फिर से नहाना चाहिए। नहाकर फिर से भगवान का पूजा अभिषेक अर्चना करके, दिया बत्ती करके, पूजा अर्चना करके आरती करना चाहिए, क्योंकि भगवान को भी सूतक रहता है। ग्रहण समाप्ति के बाद बैठ के भगवान का पूजा पूजा यानी कैसा दिया बत्ती करके भगवान को निलाकर अभिषेक करके फिर बाद में उनको कपूर का आरती करके ही बाद में अन्न का ग्रहण करना चाहिए, पानी ग्रहण करना चाहिए। तो ये जो ग्रहण के समय पे रोगियों को, महिलाओं को, जो बूढ़े हैं उनके लिए थोड़ा सा ये खाने पीने का उतना कंडीशन नहीं रहता। बाकी जो लोग हैं उन्होंने ग्रहण के समय पे कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए। और फिर से मैं बोल, बोलना चाहूंगा, जो गर्भिणी महिला हैं, जो प्रेग्नेंट माता बहनें हैं, उनके लिए कुछ भी चीज काटना, सिलना, पिरोना या आटा गूंदना, ये सारे चीजें बिल्कुल भी वर्जित है, नहीं करना चाहिए। जो भी प्रेग्नेंट और प्रेग्नेंट लेडीज है, जो भी अपने आ, माता बहन प्रेग्नेंट है, उनके लिए आराम से बिस्तर पे सोना चाहिए, सोफा पे बैठ के हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, श्रेष्ठ रहेगा। तो दर्शकों, ये था अपना आठ तारीख को जो कार्तिक पूर्णिमा को अपना मंगलवार के दिन ग्रहण हो रहा है उसका फल। तो दर्शकों, आज के लिए हमारा कार्यक्रम ग्रहण के ऊपर इतना ही था। फिर मिलेंगे कोई रोचक विषय के साथ। जय श्री राम, नमस्कार।